Hello children, now we are going to read before number. Children, previous video में मैंने आपको काउंटिंग और बैकवर्ड काउंटिंग सिखाया था। अब हम आपको सिखाएंगे बिफोर नंबर। ओके, सबसे पहले आप अपनी कॉपी में डेट मेंशन करिए। आज डेट है 22, मंथ है 7 और ईयर है 2020। सी डब्ल्यू भी आप अपनी कॉपी में मेंशन करेंगे। अब आइए हम बिफोर नंबर राइट करना स्टार्ट करते हैं। चिल्ड्रेन, ये कौन सा नंबर है? ये है 11 और 11 का बिफोर नंबर क्या होगा, क्या आप बता सकते हैं? 10, क्योंकि 11 से पहले 10 आता है, इसलिए 10 11 का बिफोर नंबर हुआ। ये है चिल्ड्रेन 22 और 22 का बिफोर नंबर क्या होता है? 21। नेक्स्ट है चिल्ड्रेन 36 और 36 का बिफोर नंबर होता है 35। ये है चिल्ड्रेन 48 और 48 का बिफोर नंबर होता है 47। ये है 50 और 50 का बिफोर नंबर होता है 49। Children, let's read after number. Children, अब हम सीखेंगे after नंबर। ये है 19 और 19 का after नंबर होता है 20, क्योंकि 20 19 के बाद आता है, इसलिए 20 19 का after नंबर हुआ। तो यहाँ पे हम राइट करेंगे 20। ये है चिल्ड्रेन 27 और 27 का after नंबर होता है 28। ये है 38 और 38 का after नंबर होता है 39। ये है 40 और 40 का after नंबर होता है 41। ये है 59 और 59 का after नंबर होता है 60। ओके चिल्ड्रेन, अब हम पढ़ेंगे बिटवीन नंबर। बिटवीन नंबर उसे बोलते हैं जो नंबर दो नंबरों के बीच में आता है। जैसे कि यहाँ 20 है और ये है 22, तो 20 और 22 के बीच में कौन सा नंबर आया, हमें यहाँ वो राइट करना है।
ट्वेंटी और ट्वेंटी टू के बीच में आता है ट्वेंटी वन। तो ये ट्वेंटी और ट्वेंटी टू का बिटवीन नंबर हुआ। नेक्स्ट है थर्टी सिक्स, थर्टी एट। तो थर्टी सिक्स और थर्टी एट के बीच में आता है थर्टी सेवन। ये है फोर्टी एट, ये है फिफ्टी। तो फोर्टी एट और फिफ्टी के बीच में आता है फोर्टी नाइन। नेक्स्ट है फिफ्टी नाइन और सिक्सटी वन। तो फिफ्टी नाइन और सिक्सटी वन के बीच में आता है सिक्सटी। नेक्स्ट है एटी सेवन और एटी नाइन। एटी सेवन और एटी नाइन के बीच में आता है एटी एट। Okay children.